तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है PanIndia Motors के इस नए वीडियो में। तो पहले मैं आपको अपना चैनल इंट्रोड्यूस कर दूं। ये एक बाइक रिव्यू चैनल है जहां पर हम लोग वीडियोस कर रहे हैं इंग्लिश, हिंदी और मलयालम में। और जैसे कि आप समझ रहे होंगे, मैं जो हिंदी बोल रहा हूँ थोड़ा बहुत इसमें गलती आपको दिखेंगे क्योंकि मैं बेसिकली एक मलयाली हूँ। मैं हिंदी उतना ज़्यादा जानता नहीं हूँ, जो थोड़ा बहुत सीखा है उससे मैं ये वीडियो कर रहा हूँ। तो अगर गलतियाँ हो तो ज़रूर माफ़ कर दीजिएगा। तो आज हमारे पास है Ather 450X, एक ऐसा स्कूटर जिसने हमारे इलेक्ट्रिक स्कूटर सेगमेंट में एक तरह से देखेंगे तो एक रेवोल्यूशन लाया था। तो चलिए देखते हैं इस स्कूटर के बारे में थोड़ा बहुत। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, ये गाड़ी थोड़ा कहीं पे रोक देता हूँ, रोक के हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, फिर आगे जाके जो भी हमें राइट टेस्ट वगैरह करना है वो आगे जाके करेंगे। तो पहले कहीं पे रोक देते हैं, चलिए। तो हेलो दोस्तों, अभी हम खड़े हैं Thiruvananthapuram के मेजर कॉलेजेस में से एक मार इवानियोस कॉलेज के सामने। और जो राइट साइड में देख रहे हैं आप वो है यहाँ का ग्राउंड, और लेफ्ट साइड में है हमारा beauty, the slim sleek beauty Ather 450X, जो देखने में मुझे काफ़ी फ्यूचरिस्टिक सा लग रहा है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और इसका जो हेडलाइट है, ये जो L E D D R L setup है पूरा, ये मुझे देखने पर ऐसे लगता है कि मैंने इसको कहीं देखा है, ऐसे लग रहा है कि कोई नेटफ्लिक्स सीरीज़ का रोबोट जैसा मुझे लग रहा है। और ये देखिए यहाँ पर इसका टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन, ये काफ़ी काम का चीज़ है, स्पेशली जब ये ब्रेक के साथ आता है ना, आगे जो एक 200 एन एम का डिस्क ब्रेक दिया हुआ है वो काफ़ी पावरफुल, काफ़ी बाइट वाला एक ब्रेक है। मैंने एक दो एक बार ऐसे हुआ, एक दो बार ऐसे हुआ कि आ, ऐसे सिचुएशन आ गए जहाँ पे मुझे ये लाइक इमरजेंसी में पकड़ना पड़ा, और उस सिचुएशन में इस ब्रेक ने मुझे एक्चुअली बचा लिया। और तब मुझे समझ में आ गया कि ये फ्रंट सस्पेंशन भी अच्छे से काम करता है, क्योंकि ऐसा नोज डाइव करने वाला फील आ रहा था मुझे। अभी इसका पीछे देखेंगे तो पीछे जो है एक 190 एम एम डिस्क दिया है, ए बी एस तो दोनों में नहीं है। और पीछे जो जो येलो टाइप का चीज़ जो अंदर की तरफ आप देख रहे हैं वो इसका सस्पेंशन है। एक मोनोशॉक सस्पेंशन दिया हुआ है, जैसे बाइक्स में देते हैं वैसे इसमें भी दिया हुआ है, जो इसके एक ओवरऑल राइड क्वालिटी को अच्छे से इम्प्रूव करता है। अभी इसका अगर हम टेल लैम्प देखेंगे तो एलईडी सेटअप दिया हुआ है पीछे भी। मुझे भी देखने में ये बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। आप लोग भी मुझे बता दीजिएगा कि आप लोग को कैसा लग रहा है। और नीचे तो हमारा मैंडेटरी सारी गार्ड, वो तो देना ही देना है ना, इंडिया में गाड़ी चलाना है तो वो तो देना ही देना है। और इसके पीछे हमें वो बेल्ट दिख रहा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वो बेल्ट दिखेंगे आपको। नॉर्मली हमारे अदर स्कूटर्स में ये बेल्ट हमें बाहर दिखता नहीं है, इसमें ये बेल्ट हमें बाहर दिख जाता है। और अब अगर हम बताएंगे तो इसका ग्रैब रेल्स भी अच्छा है, सीट भी अच्छा है। अब क्या बताएं, इसके जो की स्लॉट है वो यहाँ पे दिया हुआ है। लेफ्ट साइड में चार्जिंग स्लॉट दिया हुआ है। चार्जिंग के लिए हमारे पास दो ऑप्शन मेनली रहता है, या तो एक पोर्टेबल चार्जर दिया जाता है, नहीं तो एक ये जो आप देख रहे हैं इसको ग्रिड बोलते हैं, ये कमर्शियल यूज़ के लिए है। ऐसा एक दूसरा चीज़ होता है एथर डॉट, जो घर पे इंस्टॉल करते हैं। ये है हमारा बैटरी जो हमारे गाड़ी को पावर करते हैं, और ये है वो मोटर जिसको ये बैटरी पावर करते हैं और ये हमारे गाड़ी को चलाते हैं, हमें जो पावर देते हैं ये मोटर है। अब अगर हम इस गाड़ी के एलसीडी डिस्प्ले के बारे में अगर बात करेंगे, इसमें प्रीटी मच हमारे लिए सारे इन्फॉर्मेशन जो है हमें इसमें मिल जाते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे देखेंगे तो रजिस्ट्रेशन डिटेल्स वगैरह, गाड़ी का registration number, V I N number वगैरह मिल जाता है। नीचे सेटिंग्स है, सेटिंग्स में हमें डिस्प्ले सेटिंग्स कर सकते हैं हम लोग, इसको लाइट थीम बना सकते हैं। लाइट थीम बनाने बनाना चाहिए था मुझे, लेकिन मुझे ब्लैक अच्छा लग रहा था तो मैंने वापस ब्लैक कर दिया, लेकिन उस वजह से मेरा स्क्रीन थोड़ा ब्लर दिख रहा है वहाँ पे आपको। आपको अगर लाइट यूज़ करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे एरर्स दिखाते हैं अगर गाड़ी में कोई दिक्कत है तो। ये ब्लूटूथ है जहाँ पे हमारे म्यूज़िक प्ले करना जो भी हो ब्लूटूथ फैसिलिटी उसका डिटेल्स मिलेंगे। यहाँ पे आप लोग गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं। और नीचे जो आपको बटन दिख रहा है वो शटडाउन बटन है, जो आपके बैटरी कंजम्पशन को कम करने में आपको हेल्प करेगा। अगर आप कहीं पे गाड़ी रख के कुछ दिन के लिए कहीं जा रहे हो, गाड़ी पूरी तरह से ऑफ करके रख रहे हो, तो अगर आप शट डाउन करके चले जाएंगे तो आपको बैटरी कंजम्पशन होगा ही नहीं और गाड़ी सेफ़ रहेगा, बैटरी भी सेफ़ रहेगा। तो ये एक बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और अभी अगर हम बात करें तो इसमें और क्या-क्या अवेलेबल है ये हम देख लेते हैं। इसमें ये जो राइट साइड में ये जो दिख रहा है वो मोड स्विच है, इसको स्क्रीन में भी हम चेंज कर सकते हैं। टोटल फोर मोड्स है, इको, राइड, स्पोर्ट मोड और वार्प मोड, इतने मोड्स अवेलेबल है। उसमें रेंज भी आपको दिख रहा होगा। आ, से इको मोड में तो अभी मेरा 67 किलोमीटर बचा हुआ है। और अगर राइड मोड की बात करें, एक सेकंड देखते हैं, राइड मोड में तो 56 किलोमीटर बचा हुआ है और स्पोर्ट में 48 बचा हुआ है और वॉर्प में 41 बचा हुआ है, जो एक्चुअली एक डिसेंट रेंज है क्योंकि मैं अभी चला के आ रहा हूँ काफ़ी। और ये अभी देखते हैं इसमें और क्या दिया हुआ है। इसमें आ, अपना ओडोमीटर दिखता है, ट्रिप मीटर दिखता है, एवरेज स्पीड मिलता है, रेंज मिल जाता है। रेंज तो जैसे आपने अभी बताया, रेंज इस गाड़ी के एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अगर आप ये गाड़ी को प्रॉफिटेबली चलाना चाहते हैं तो इसका रेंज दे के ही चलाना, सही मोड पे चलाना, आपके लिए जो मोड सही है उस पर चलाना। अगर आप माइलेज चाहते हैं तो आपको इको मोड में चलाना होगा, अगर आपको स्पीड चाहिए तो ऑब्वियसली आपको वॉर्प मोड में चलाना होगा, लेकिन वॉर्प मोड में चलाएंगे तो एनर्जी कंजम्पशन भी उतना ही होगा। तो अभी आ, हम एक काम करते हैं, मैंने एक्चुअली इसका थोड़ा कंपैरिजन वगैरह किया था एक पेट्रोल गाड़ी से, तो अभी मैं काम करता हूँ, इसके स्टैंड मैंने अभी डाल के रखा है, ठीक है। अभी आप देखेंगे तो वहाँ पे एक येलो लाइट दिखेगा आपको ऊपर, जिसमें एक्चुअली लिखा है आ, कि हम मतलब स्टैंड डाला है, उसका इंडिकेशन है, वो स्टैंड का इंडिकेशन है, वो एक्चुअली ठीक से दिख, दिख नहीं रहा है इसमें वीडियो में, लेकिन वहाँ पे वो जो येलो दिख रहा है वो स्टैंड इंडिकेशन है। जब स्टैंड हटाएंगे तभी हम गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। तो अभी देखो गाड़ी स्टार्ट हो गया, गाड़ी स्टार्ट हो गया, लेकिन वो भी कोई आवाज़ नहीं आता इसमें। बस ये जो ग्रीन लाइट है उसी से आपको समझना होगा कि गाड़ी स्टार्ट हो गया है। अगर आपको या आप ये सिस्टम से यूज़ टू नहीं हुए तो आप अपने आप को हर्ट कर सकते हैं जाके, तो थोड़ा ध्यान से कर लीजिएगा वो बात। आ, अब ये जो है पार्क असिस्ट, मैं आपको समझाता हूँ कि ये क्या है। अभी मैंने गाड़ी आगे ले लिया, ठीक है। अभी काफ़ी पावर से मुझे गाड़ी खींचते हुए जा रहे थे क्योंकि अभी मैंने वार्प मोड में डाला है, इसको मैं वापस इको मोड में डाल देता हूँ अपने सेफ्टी के लिए अभी के लिए। तो पार्क असिस्ट, ये पार्क असिस्ट मोड जो है हमें ऐसे सिचुएशंस में हेल्प करने के लिए है। अभी देखिए मैंने पार्क असिस्ट कर दिया और गाड़ी रिवर्स मोड में लग गया। अभी हम एक्सीलेटर देंगे तो गाड़ी पीछे की तरफ जाएंगे और maximum five kilometre per hour speed में गाड़ी पीछे की तरफ जाएंगे। ये ऐसे सिचुएशंस में हमारे काम आ सकते हैं जब हम गाड़ी कहीं पे हमारे गड्ढे में कहीं पे आगे के टायर कुछ पड़ा हुआ है, हमें पीछे निकालना है, तो ये हमारा काम आ सकता है। कभी पिलियन हो तभी भी हमारे काम आ सकता है ये चीज़ जो है। अभी अगर हम ये हैंडल के बात करें तो ये काफ़ी एक छोटा हैंडल है, लेकिन ठीक है, मैं अच्छा ग्रिप प्रोवाइड कर रहा है मेरे लिए, तो काफ़ी सही है, मुझे तो काफ़ी कंफर्टेबल फील हो रहा है। और आगे का अगर हम वो जो लीवर की बात करें तो थोड़ा अच्छा स्ट्रॉन्ग लीवर लग रहा है मुझे, और ये जो गैप है ये भी मुझे सही लग रहा है अपने हाथ के साइज़ के हिसाब से। यहाँ पे हमारे इंडिकेटर बटन है, जब ये इंडिकेटर बटन हम दबाते हैं तो एक ऐसे आवाज़ आता है जो हमारे नॉर्मल पेट्रोल गाड़ियों में हमने ज़्यादा सुना नहीं होता है। हॉर्न भी है और राइट साइड में इंजन किल स्विच है। इंजन किल स्विच बस मोटर ऑफ करता है, ठीक है। और उसके नीचे मोड चेंजिंग स्विच है और उसके नीचे है engine start switch. Engine motor off करने से इंजन पूरा बंद नहीं होता, ठीक है। और ये एक हुक दिया हुआ है यहाँ पे, फोल्डेबल है, इसके अंदर हाँ इसमें कुछ आप हैंग करना चाहते हो तो कर सकते हैं। और अब अब इसको आप बंद करके रखना क्योंकि ये वाटर प्रूफ नहीं है, अगर बारिश कुछ हो गया तो दिक्कत हो सकता है, तो इसको बंद रखना। अब ये हमारा मिरर अगर देखेंगे, काफ़ी एक टेपरिंग एंड जो है इस मिरर का, वो मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत ब्लाइंड स्पॉट भी थोड़ा कवर कर रहे हैं, और ये एक बहुत अच्छा चीज़ है। जहाँ तक मुझे लगता है काफ़ी मुझे विजिबिलिटी दे रहा है इस गाड़ी। आ, अभी ये जो लेग स्पेस की अगर हम बात करें तो जहाँ पे मैंने पैर रखा है उसके सीधे नीचे है इसके बैटरी, और मेरा लेग स्पेस भी मुझे काफ़ी अच्छे से मिल रहा है। मैं तो पाँच फुट दस इंच का बंदा हूँ और मेरे लिए तो सही है, मेरे लिए तो अच्छा लेग स्पेस मिल रहा है। और मेरे पीछे जो मेरे जब मेरे पिलियन बैठे थे तो उनको भी कोई दिक्कत हो नहीं रहा था, काफ़ी कंफर्टेबल थे वो भी। तो यही सब चीज़ें हैं बेसिकली इस गाड़ी के बारे में। अभी हम इसके बारे में अगर हम बताएंगे तो ये जो अगर आप स्टैंड देख रहे हैं ना, ये स्टैंड मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था, ऐसा लग रहा था कोई रोबोटिक आर्म है। पता नहीं मैं ये इसका शायद इलेक्ट्रिक गाड़ी है इसलिए मैं थोड़ा प्रेजुडिस्ड हो रहा हूँ, मैं थोड़ा बहुत इसके इलेक्ट्रिक नेचर से ऑब्सेस्ड हो रहा हूँ, पता नहीं क्या है तो, लेकिन मुझे लग रहा है कि थोड़ा वो एक रोबोटिक आर्म जैसा फील मुझे आ रहा था। आ, लेकिन ठीक है, वो उसको एक्चुअली काफ़ी अच्छा लुक भी प्रोवाइड कर रहे थे। आ, आगे से भी देख लीजिए आप, ये गाड़ी मुझे एक आ, बहुत सिंपल स्लीक वाला एक, एक अच्छा फील दे रहा है। और ये जो कलर टचेस है, ये जो येलो टचेस दिया हुआ है बीच बीच में, ये जो एदर लिखा हुआ है, ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये जो नीचे जो एक्सपोज्ड फ्रेम है, ये भी येलो कलर में दिया हुआ है, वो भी अच्छा है। अभी अगर हम ये गाड़ी के प्राइस के बारे में वगैरह अगर हम बात करेंगे तो ये वाला जो है 450X variant है, इसका प्राइस आता है ऑन रोड Thiruvananthapuram में one lakh sixty six thousand five twenty. और इसका ये जो 450 प्लस वेरिएंट है उसका आता है one lakh forty six thousand on road. लेकिन उसका पावर फिगर्स वगैरह भी थोड़ा बहुत कम है, क्योंकि वो जो है आ, उसका 22 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोवाइड करता है, ये 26 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोवाइड करता है। और उसमें तो एक्चुअली वार्प मोड वगैरह अवेलेबल नहीं है, इसमें वार्प मोड अवेलेबल रहता है जो इसको थोड़ा और पावरफुल बना लेता है। आ, उस वाले में तो वो तो अवेलेबल नहीं है। तो मुझे लगता है बेसिकली मैंने जो बोलना था मैंने बोल दिया, बाकी हम देखते हैं राइड रिव्यू में जाके बाकी वहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आ, मैं आपसे थोड़ा राइड के मेरे एक्सपीरियंसेस शेयर करने जा रहा हूँ, जो मुझे लगा वो सब चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप इस पॉइंट पे आप देख लीजिए, यहाँ पे मैंने लास्ट मिनट पे जाके मैंने डिसाइड किया कि मैं यहाँ पे यू टर्न ले रहा हूँ, और वो ब्रेक ने मेरा बहुत काम आया, नहीं तो मैं सीधे जाके उस गाड़ी पे लग जाता। वो ब्रेक मेरा बहुत काम आया, लेकिन थोड़ा बहुत नोज डाइव वाला फील भी मुझे आ रहा था। और इसका अगर पावर की हम बात करें तो गाड़ी यार काफ़ी पावरफुल है, काफ़ी पावरफुल, मतलब मुझे तो ऐसे खींचते हुए लेके जा रहा था। तो पावर के बारे में तो आपको कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए। अ, अगर इसके और पॉजिटिव्स की अगर बात करेंगे तो पहला चीज़ तो ये है कि ये काफ़ी आपका पैसे बचाएंगे, ये तो है, आपका काफ़ी पैसे बचाएंगे और उसके साथ ही आपको पावर भी प्रोवाइड करेंगे। मैंने इसका एक कंपैरिजन किया था, इसका रेंज कंपनी बता रहा है 85 किलोमीटर, तो उस हिसाब से मैंने कंपैरिजन किया था एक 50 किलोमीटर माइलेज देने वाले स्कूटर से जो मेरे पास है ऑलरेडी। और यहाँ ट्रिवेंड्रम में पेट्रोल प्राइस तो हंड्रेड एंड सिक्स रुपीज़ है उस, और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का प्राइस मैंने पर यूनिट सात रुपये करके काउंट किया। तब मुझे समझ में आ गया कि एक साल में मैं पेट्रोल गाड़ी के लिए अगर thirty one thousand eight hundred rupees अगर मैं स्पेंड कर रहा हूँ, इस गाड़ी के लिए मैं एक साल के लिए स्पेंड करूँगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ के हिसाब से, यहाँ जो कैलकुलेशन मैंने किया उस हिसाब से।
फोर थाउजेंड में, तो around twenty seven thousand three hundred rupees मेरा बच रहा है एक साल में। तो ये तो कोई मामूली बात तो है नहीं। और तो उस तरह देखेंगे तो ये काफ़ी पैसा बचा लेता है, आपके पॉकेट में भारी नहीं पड़ेंगे आ, लेने के बाद। <laughs> लेने के लिए तो थोड़ा महंगा ही है ऑब्वियसली। फिर अगर देखेंगे तो साउंड पोल्यूशन तो नहीं है भाई, जैसे कि हम एक एक बस साउंड जो आता है ना, बस वही है, वो तो कान के लिए अच्छा ही लगता है, मतलब हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होता, सुनने में सही लगता है, इसलिए राइड भी काफ़ी पीसफुल रहता है। और इसका ये जो लाइटनेस है ना, ये जो लाइटनेस और ये ये जो फ्लिकेबिलिटी और इसका एक जो ब्रेकिंग सिस्टम है, ये सब मिला के अगर देखेंगे तो काफ़ी एक अच्छा पैकेज है गाड़ी। इसका रे मतलब रेंज वगैरह सब कुछ अगर देखेंगे, एक अच्छा पैकेज लग रहा मुझे। और ऊपर से इसका सर्विस कॉस्ट भी नॉर्मल गाड़ियों से तो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत तो कम ही रहना है। और अगर मुझे सजेशंस देना है कंपनी को तो मैं तो यही कहूँगा कि पहला चीज़, अगर आप लोग बैटरी स्वैपिंग या मतलब रिमूवेबल एंड रिचार्जेबल बैटरीज ऐसे कोई ऑप्शन लाए तो ये गाड़ी लोगों के लिए और यूज़फुल बन जाएगा और अट्रैक्टिव बन जाएगा मुझे लगता है। और ये जो चार्जिंग ग्रिड फैसिलिटी है वो अगर आप और भी जगहों पर ये इंस्टॉल करें तो अभी अभी तो इधर इसको फ्री ही दे रहे हैं, तो अगर आप और भी जगहों पर इसको इंस्टॉल करें, आप चार्ज करें या ना करें वो अलग चीज़ है, लेकिन इंस्टॉल करेंगे तो वो भी लोगों को थोड़ा एक करेज देगा इसको लेने के लिए। तो वो उसके बात है। अगर कंसर्न्स की बात करें, बहुत सारे लोगों को ये कंसर्न था पावर और स्पीड के बारे में, वो तो आप तो मतलब सोचिए ही मत, पावर का तो कोई दिक्कत ही नहीं है, गाड़ी अच्छा खासा पावर है इसका, अच्छा खासा खींच लेंगे। अगर आपको चलाना आता है तो ये आराम से चल जाएगा। हाँ, अस्सी नब्बे से ऊपर नहीं जाएगा, लेकिन सिटी के अंदर अस्सी नब्बे बाकी मतलब काफ़ी है। और अगर हम इसके चार्ज के बारे में, कुछ लोगों को लगता है कि यार अगर गाड़ी आधे रास्ते में रुक गया तो अब हम क्या करेंगे। भाई आप अपना मोबाइल तो यूज़ करते हो ना, ये गाड़ी तो हम चार साढ़े चार घंटे में नहीं तो साढ़े तीन घंटे में थोड़ा रिचार्ज तो कर, मतलब साढ़े तीन घंटे में तो आ, इसका पूरा चार्ज हो ही जाता है। पूरा चार्ज नहीं, अस्सी परसेंट चार्ज हो जाता है, पूरा percent some four four forty five something उतना टाइम रहता है। तो आप ओवरनाइट चार्ज कर सकते हैं, आप तो अपना फ़ोन तो यूज़ करते ही होंगे। फ़ोन तो जहाँ पर हम लोग ऑफिस में लेके जाते हैं, काम के लिए लेके जाते हैं, हर जगह तो ये फैसिलिटी नहीं रहता कि आप लोग अपना फ़ोन चार्ज करें। तो उस हिसाब से देखेंगे तो यार मैनेज तो कर ही सकते हैं, अगर आप थोड़ा बहुत ध्यान से करेंगे तो मैं तो मैनेज कर सकता हूँ। तो मुझे लगता है आप लोग भी अगर थोड़ा ध्यान से करेंगे तो वो वाला कंसर्न तो रहना नहीं चाहिए। और पैसा तो बच रहा है ना, पैसा अगर जब बच रहा है तो थोड़ा बहुत तो उसमें हम ध्यान तो दे ही सकते हैं। तो अभी एक और टेस्ट हमें करना है, एक और चीज़ मैं टेस्ट कर रहा हूँ, लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, इसका ये जो एक शोरूम है त्रिवेंद्रम के, वहाँ पे एक बार जाके देख के आते हैं। मैं आपको वो शोरूम दिखा के हम वापस टेस्ट के लिए चले जाएंगे, ठीक है।
तो ये है एथर का ट्रिवेंड्रम showroom जो पट्टम में प्लामूड में स्थित है। काफ़ी एक अच्छा showroom है, अच्छे लोग हैं। मैं मैं तो कहूँगा कि अगर आपको गाड़ी लेना है या test ride करना है तो आप ज़रूर यहाँ पे आ सकते हैं। लोग बहुत कंफर्टेबल कराने वाले लोग हैं और यहाँ पे फैसिलिटी भी सही है, एम्बियंस भी सही है, गाड़ियाँ भी सारे मॉडल सारे वेरिएंट्स यहीं पे रेडिली अवेलेबल है। आपको कुछ देखना है, कुछ डिटेल्स चाहिए तो। और यहाँ पे गाड़ी के ये जो देख रहे हैं ये गाड़ी का शैसी है जो यहाँ पे डिस्प्ले किया हुआ है ताकि आपको समझ में आ जाए कि इसका स्ट्रक्चर कितना स्ट्रॉन्ग है। देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, आ, मैंने अलग अलग मोड्स पे, सारे मोड्स में एक अच्छा से एक इंक्लाइन, आपको देखने में ये बड़ा इंक्लाइन लग नहीं रहा होगा, लेकिन मैं अभी इंक्लाइन चढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ। पहले मैं जो है एको मोड में, ये जो आप देख रहे हैं ये मैं इको मोड में चला रहा हूँ, ठीक है। जब मैं इको मोड में चला रहा हूँ, मुझे एक्चुअली सच में मुझे लगा था कि इको मोड मोड में तो गाड़ी ऊपर जाएगा नहीं, मुझे ऐसे मेरे मन में था क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियोस में देखा था कि ऐसे गाड़ी मतलब पुल नहीं करते इको मोड में। लेकिन इको मोड में तो मुझे यहाँ तो बस मैं ही था गाड़ी पे और मुझे रख के तो मतलब गाड़ी अच्छे से पुल कर रहा था। मैं सेवेंटी फाइव के जी का हूँ तो मुझे रख के तो गाड़ी आसान से आसानी से पुल कर रहा था और एक नॉर्मल स्कूटर जैसा। अभी इसका दूसरा मोड है राइड मोड। राइड मोड में जो है मैंने यहाँ से एक्चुअली पीछे बंदे बिठाने शुरू किए थे। ये एक नॉर्मल मोड है, ये स्कूटर के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ये इस स्कूटी का नॉर्मल मोड है और ये तो अच्छे से खींच रहे थे। ये तो यार मतलब आ, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं एक one twenty five C C scooter चला रहा हूँ, वैसा वाला फील मुझे आ रहा था। अच्छे से गाड़ी खींचते हुए जा रहे थे। और इस गाड़ी का एक्चुअली अगर पावर फिगर्स वगैरह हम देखेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव स्कूटर से तो ज़्यादा ही है। इसका zero to hundred, zero to eighty, मतलब ज़ीरो टू एटी वगैरह तो उससे तो बहुत ज़्यादा है। और ये है हम स्पोर्ट मोड में जब हम जब मैं चला रहा था तभी मेरे पीछे एक बंदा बैठा हुआ था और गाड़ी मतलब काफ़ी तेज़ी से जा रहा था, मुझे ऐसे उठाते हुए लेके जा रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि चलो चलो ठीक है, अगर इसमें अगर इतना पुल कर रहा है तो वार्प मोड में मैं क्या करूँगा, मुझे ऐसा लग रहा था, मतलब इतना क्या चेंज होगा। लेकिन वार्प मोड में मुझे ये समझ में आ गया कि उसमें हमारे जो टॉर्क है, पूरी टॉर्क मुझे एक ही इंस्टेंट में मिल रहा था, ऐसे वाला फील आ रहा था मुझे। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं सीधे टॉप स्पीड वैसे इंक्लाइन में कर सकता हूँ, ऐसे मुझे लग रहा था। लेकिन एक लिमिट के बाद मैंने फिर ज़्यादा एक्सेलरेशन नहीं दिया क्योंकि ये रेसिडेंशियल एरिया है, बहुत बार ऊपर नीचे कर चुका हूँ, लोग भी इधर उधर से आके देख रहे थे बंदा क्या कर रहा है, तो थोड़ा ध्यान देना पड़ता है ना। तो बेसिकली यही सब कुछ बातें हैं। तो मैंने और मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट जहाँ जितना मुझे आ रहा था मैंने आपको बता दिया। मेरे हिंदी में अगर कुछ गलतियाँ हो तो आप मुझे ज़रूर बता दीजिएगा, और वीडियोस में भी अगर आप अब अगर आपको लगता है कि मुझे ये ये चीज़ें अगर इम्प्रूव करना है तो अगर आपको लगता है तो ज़रूर मुझे बता दीजिएगा। आपकी फ़ीडबैक ही है जिससे मैं अपने वीडियोस इम्प्रूव कर सकता हूँ, तो प्लीज़ do tell me, मुझे बता दीजिएगा। और बेसिकली यही सब चीज़ें हैं। आपको अगर गाड़ी लेना है तो ट्रिवेंड्रम में एक ही showroom है, आप डायरेक्टली बस गूगल कर देंगे तो आपको इनका नंबर तो मिल ही जाएगा, आप जाके ले सकते हैं।
तो ठीक है भाइयों, बहनों, दोस्तों, सबको अगली बार मिलने तक, नहीं एक्चुअली अगली बार मिलने तक नहीं, होल लाइफ आई होप कि आप सब लोग खुश रहें, कि be happy, stay happy, keep smiling, bye bye.